Hlo Friends, welcome to Industrial E&I Engineering. दोस्तों, आज का जो वीडियो है वो हमारा है कि हम four to twenty milliamps transmitter को काम कैसे करता है उसको मैं बताने जा रहा हूँ। आज मैं इस फिगर के थ्रू से आपको बताऊंगा और टोटली कॉन्सेप्ट क्लियर वीडियो है दोस्तों। अगर आप एक वीडियो, इस वीडियो को देख लेंगे तो I swear दोस्तों आपको इस Transmitter से रिगार्डिंग एफ टी हो, पी टी हो और पी टी हो, उससे कभी प्रॉब्लम नहीं आएगा आपको फोर टू ट्वेंटी मिलियम्स के रिगार्डिंग। बस आपसे इससे पहले मैं एक और बात बोलना चाहूँगा दोस्तों, जो हमने इसमें इस फिगर के माध्यम से आपको समझाएंगे, इसमें एक Transmitter है और एक है हमारा Analog Input card, जिस पे मैं ऑलरेडी पहले वीडियो बना चुका हूँ डिटेल्स में। Analog Input card जो है इसमें क्या सोर्स होते हैं, कितने तरह के होते हैं, इसको मैं अच्छे से अनबॉक्सिंग प्लस आपको इसके अंदर डिटेल्स क्या क्या स्पेसिफिकेशन सब कुछ के बारे में जानकारी दे चुका हूँ। तो इसको आप जाकर देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, एज वेल एज इसका भी देख लीजिएगा। इसमें हमने क्या किया था दोस्तों कि पीटी को, अ, डिसमेंटल कर दिया, टोटली जो पार्ट्स है अलग कर दिए हैं। इसके अंदर डायफ्राम कैसा होता है ये भी हमने दिखाया है, सो that आप इसको भी देख लीजिएगा फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। तो इसको हम देखते हैं दोस्तों कि काम ये कैसे करता है। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, इसको हम दो पार्ट में इस फिगर को डिवाइड करा है। ये पार्ट हो गया हमारा फील्ड इंड, जिसमें हमारा फील्ड में Transmitter लगा हुआ है या फ्लो Transmitter लगा हुआ। ये हमारा हो गया PLC इंड, और ये हमारा नीचे जो पोर्शन देख रहे हैं यहाँ से जो सिग्नल देगा वो हमारा कंट्रोल रूम को जाएगा। तो ये जो देख रहे हैं दोस्तों हमारा ये Analog Input card है, जिससे हमारा पावर अप करता है Transmitter को, जो देता है 24 वोल्ट DC 20 milliamps. But इसको प्रॉपर फंक्शनिंग के लिए plus five volt DC 20 milliamps चाहिए। तो इसको इसके थ्रू हमारा पावर अप किया और इसके थ्रू हमारा मिलियम्स ट्रेवल करता है, जो कि हमारा जिसके हिसाब से जिसमें इतना फ्लो है प्रेशर, उसके हिसाब से ये voltage regulator रेगुलेट करके मिलियम्स, अ, आपको ट्रांसमिट करेगा हमारा एआई कार्ड को। एआई कार्ड फर्दर फिर कन्वर्ट करेगा एडी कन्वर्टर के थ्रू और आपको रिजल्ट आउटपुट जो है हमारा कंट्रोल रूम को भेजेगा। तो अब समझते हैं स्टेप बाय स्टेप। तो हमने इसको दोस्तों दो पार्ट में डिवाइड करा है। एक आप सपोज लीजिए फ्लो Transmitter है, तो फ्लो Transmitter और pressure Transmitter दो। फ्लो Transmitter का जो रेंज है वो zero to hundred normal metre cube per hour है और pressure Transmitter का भी जीरो टू हंड्रेड के जी है पर सेंटीमीटर का, मतलब बार। तो इसको हम दो रेंज में समझाएंगे आपको। तो होता क्या है दोस्तों, सबसे पहले इसमें कंटिन्यूअस पावर अप होगा, ये पावर अप रहेगा, कंटिन्यूअस सप्लाई आते रहेगा और इससे मिलियम्स ट्रैवल करेगा। सबसे पहले मान लीजिए दोस्तों कि इसमें जो है हमारा जीरो फ्लो दिखा रहा है या जीरो प्रेशर दिखा रहा है, मतलब जीरो वैल्यू दिखा रहा है। It means क्या, इसमें कोई भी प्रेशर नहीं है या कोई भी फ्लो नहीं है, तब तो ये जीरो दिखाएगा। उस केस में क्या होगा, इसके अंदर जो इनबिल्ट एक voltage regulator होता है, जिसका काम है कि हमारा रेगुलेट करेगा loop current को। तो loop current मतलब इसके वैल्यू दिखा रहा है जीरो, तो उसके कॉरेस्पॉन्डेंट इक्विवेलेंट जो हमारा वो मिलियम्स में निकालेगा। तो मिलियम्स क्या निकालेगा, फोर मिलियम्स, क्योंकि हम जो यूज करते हैं उसका रेंज होता है फोर टू ट्वेंटी मिलियम्स, जैसे कि यहाँ पर दिखाया। तो फोर मिलियम्स जनरेट करेगा क्योंकि जीरो के इक्विवेलेंट है। तो हमने यहाँ लिख भी रखा है दोस्तों, zero normal metre cube zero K G पे फोर मिलियम्स करा, तो यहाँ से फोर मिलियम्स यहाँ आया इसमें, बट जो हमारा कार्ड है वो हमारा voltage को एक्सेप्ट करेगा, जिसका रेंज है वन टू फाइव वोल्ट।
तो वन टू फाइव वोल्ट, तो जो फोर मिलियम्स है तो फोर मिलियम्स मिल गया और टू फिफ्टी ओम resistor यहाँ पे ऑलरेडी इनबिल्ट रहता है कार्ड में, जिसके थ्रू हमारा voltage में कन्वर्ट करेगा। तो voltage में जो कन्वर्ट करेगा वो हमारा वन वोल्ट होगा। वन वोल्ट आया फर्दर। अब कार्ड क्या है हमारा, इसके अंदर एक ए डी कन्वर्टर होता है जो Analog to Digital कन्वर्ट करता है। तो जो हमारा कंट्रोल रूम है वो हमारा बताएगा कि कितना प्रेशर दिखा रहा है। तो क्या है कि वन वोल्ट को उसके इक्विवेलेंट में हमारा ये कन्वर्ट करेगा एडी कन्वर्टर, और हमारा जो कंट्रोल रूम है कंट्रोलर के थ्रू हमारा PLC कंट्रोलर के थ्रू हमारा कंट्रोल रूम में जाएगा और वैल्यू दिखाएगा हमारा स्काडा जो भी एच एम आई व्यू है उसमें दिखाएगा कि इतना वहाँ दिखा रहा है प्रेशर, जो हमारा zero percent of the total range है। नेक्स्ट समझते हैं सेकेंड नंबर स्टेप में, अगर इसको इसमें वैल्यू हमारा सपोज 50 दिखा रहा है, 50 के जी प्रेशर देख लीजिए या हमारा 50 नैनोमीटर की फ्लो देख लीजिए, दोनों में से कोई भी आप दो एग्जांपल इसलिए मैं समझा रहा हूँ सो that आपका बेटर कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके। 50 दिखा रहा है, it means ये हमारा voltage रेगुलेटर फिर से रेगुलेट करेगा फिर 50 के इक्विवेलेंट, तो क्या होगा 12 मिलियम्स, 12 मिलियम्स गया हमारे यहाँ से और ये हमारा ए आई कार्ड में गया, ए आई कार्ड में फर्दर 250 ओम के थ्रू हमारा इसको कन्वर्ट करेगा voltage में, जो हम पाएंगे तीन वोल्ट, तीन वोल्ट जो हमारा इक्विवेलेंट है 12 मिलियम्स के बराबर, जो हमारा दिखाया जैसा कि बताया 50 के जी प्रेशर या 50 नैनोमीटर क्यू, जो हमारा स्केल के 50% के बराबर है। तो ये हमारा फर्दर फिर उसको एडी कन्वर्टर के थ्रू कन्वर्ट करके कंट्रोल रूम में दिखाएगा वैल्यू। नेक्स्ट फिर लेते हैं फुल स्केल 100 तक का रेंज लिए हैं, तो फिर 20 मिलियम्स जब कब दिखाएगा, जब इसमें हमारा प्रेशर 100 के जी हो या 100 फ्लो हो, 100 नैनोमीटर के ऊपर आवर फ्लो हो, तो ये हमारा ट्वेल्व ट्वेंटी मिलियम्स जनरेट करेगा voltage रेगुलेटर। वो 20 मिलियम्स हमारा फिर जाएगा Analog Input card को, Analog Input card उसको 250 ओम के थ्रू हमारा फिर से कन्वर्ट करेगा voltage में। Voltage फिर हमारा जो आएगा ए आई कार्ड में, ए आई कार्ड voltage को करा एक्सेप्ट, फिर ए आई कार्ड के थ्रू हमारा ए डी कन्वर्टर इनबिल्ट रहता है, वो ए डी कन्वर्टर हमारा कन्वर्ट करेगा फिर से हमारा digital signal में Analog to Digital, डिजिटल जो हमारा है वो हमारा जाएगा कंट्रोलर के थ्रू हमारा कंट्रोल रूम में, जो हमारा HMI में दिखाएगा कि हमारा इतना परसेंट दिखा रहा है दोस्तों। तो कुछ इस तरह से ये Transmitter प्रॉपरली जो 420 मिलियम्स जो Transmitter होते हैं वो काम करते हैं। जैसे कि मैंने बताया दोस्तों, इससे एक पावर अप के लिए Transmitter को करते हैं और सेकेंड जो वायर होता है दूसरा दो वायर, क्योंकि सिंगल पेयर के केबल में दो वायर होते हैं, तो एक से हमारा पावर अप होगा, दूसरा से हमारा जो मिलियम्स होगा वो ट्रांसमिट होगा। फोर वायर सिस्टम में दो से पावर अप, दो से सिग्नल ट्रांसमिट। तो कुछ इस तरह से हमारा four to twenty milliamps transmitter दोस्तों काम करता है। इसके अलावा भी दोस्तों अगर कोई आपको डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और हमारे फेसबुक पेज को फॉलो कर लीजिए। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को दोस्तों, और अपना सपोर्ट दिखाइए दोस्तों हमारे चैनल के प्रति, सो that और भी अच्छे से अच्छे वीडियो मैं लेकर आता रहूँ आप सबके बीच। तो ये रहा दोस्तों आज का video. Thank you so much दोस्तों।